हेलो प्रेंड्स मैं रचकांती स्वागत करती हूं अपनी यूट्यूब चैनल पर फ्रेस्ट देखिया हूं अलड़ी बाजू को कटेंड कर दिया है इसका लंबाई हम साड़े तेरा इंच रखा है और साथ इंच इंच का चोड़ाई हम आगे के पाट के लिए बाजू वाला इसका फिटिंग के सिलाई हम 6 इंच पर देंगे और 10 इंच इसका चोड़ाई है और हम फिटिंग के सिलाई से हम 8 इंच पर देंगे तो देखिए फिर मेकर के इंच पर इसे मार्क कर लेंगे क्यूंकि इस पर हमें डिजाइन बनानी है पूरे में मेकर के मार्क करेंगे और कटिन कर देंगे तो दिखिए प्रेंट हमने कटिन कर लिया है और इसे हम दुन पाट को बनाएंगे तो दिखिए से हम कपड़ा कटिन किया है देवड़ इंच का तो इस पर हम सिलाई चला लेंगे तो दिखिए ऐसे ही हम सिलाई कुछ अटैश कर लिए और इसमें छुटी छुटी कट लगा देंगे दो कि जो यह हम है रहा है बाजू इससे फिनिसिंग की साथ निकले का चलिए उपर से भी हम एक सिलाई अटैश कर लेंगे तो दिखिए पर हम सिलाई अटैश कर लिया है वैसे ही हम दूसरा पार्ट को भी बनाएंगे तो दिखिए इस पर भी हम सिलाई अटैश कर लिया है इस पर भी हम चुटे चुटे कट लगा देंगे आप हमीशा कट लगाएं इस पर भी हम मिक्सिलाई अटैश कर लिया है तो दिखिए फेंच हमने दून पार्ट त्यार कर लिया है हेखलाब तो दिखिए दो पार्ट हमने कटिन कर लिया है डोरी के लिए दिखिए एक पार्ट हम देवर इंच के और दूसरा पार थाई एंच के हम इससे हम दोनों तरफ से वान फोल्ड करके शीलाई अटैश कर लेंगे इस पर वैसे ही हैं पूरे में सी लाइक अटेज करेंगे तो देखिए हमने ऐसे ही पूरे में सी लाइक अटेज करेंगे तो देखिए हमने अटेज कर लिया है तो जो मेरा इस्ट्रा धागे निकल गए उसे हम कटिंग कर देंगे तो दीखिए फ्रेंट इस पर भी हम सी लाइक अटेज करेंगे तो दीखिए हमने निकाल दिया हुआ है इस पर हम सी लाइक अटेज करेंगे तो दीखिए हमने निकाल दिया हुआ है इस पर हम अच्छे से इसे बीच भीच धागे कम कर देंगे इस पर प्रेस भी कर सकते हो तो दीखिए हमने त्यार कर लिए तो इस डोरी को हम दो-दो इंच पकटिंग करेंगे तो दीखिए हमने पूरे डोरी को पॉट्टिंट कर लिया है तो दीखिए फ्रेंट यह हम एक एक इंच पर अटेज करेंगे पहले उपर एक करेंगे फिर एक एक इंच पर ऐसे ही पूरी में अटेज करेंगे तो दीखिए फेंट ऐसे ही एक इंच पर आपको भी एक इंच कर लेना है आप विगनर्स हैं तो आप इसे न्यूज पीपर पर ही बनाएं तो इसे हम दूसरा तरह भी अटेज करेंगे तो फ्रेंट समाझ देढ़ इंच पर इसे कटिन के आया थाम देढ़ देढ़ इंच पर ही इसके शिलाई अटेज करेंगे तो दिखेंगे इसे हम पूरे में सिलाई अटेज कर लिया है इस पर हम प्लेट लगाएंगे देखें जो हमने कपरा निकाला हुआ है उसे हम प्लेट लगाएंगे इस पर इसे प्लेंट सम एक एक इंच के देंगे प्लेट लगाएंगे तो देखेंगे प्लेट से यहीं पूरे में प्लेट को देनी है एक एक इंच पर देखेंगे इस प्लेट कर देखेंगे तो देखेंगे प्लेट प्लेट देखेंगे तो रिकेश हम पूरे में दे दिया हुआ है और इसे हम उपर से भी एकसी लाई अटेच कर लेंगे तक कि जो प्लेट से हो अच्छा से बढ़ जाए तो दिकेए हमने पूरे में चिला हुआ कर देच कर लिया है तो दिखें फ्रेंज कितना ही आच्छा मेरा बाजू डिजान निकला हुआ है यदि मेरे वीडियो प्लोग का पसंद देगा तो मेरे चैनल को लाइक शेयर कोमेंट सस्क्राइब और विल आइकन प्रिस करना नहीं भूलिएगा फ्रेंज बाई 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 फ्रेंज मिलते हैं एसे ही अगले वीडियो में